नमस्कार दोस्तों, देश के अंदर बहुत सारे राज्य हैं, अलग अलग नाम है, आपने सुना होगा, उत्तर प्रदेश हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, लेकिन यहाँ पर एक नए प्रदेश की मांग हो रही है और इसका नाम बोला जा रहा है bhil pradesh. भील देश के अंदर आपको पता होना चाहिए कि नंबर ऑफ पॉपुलेशन, पॉपुलेशन के आधार पर अगर आप देखो तो सबसे बड़ा जनजातीय समुदाय है, ट्राइबल कम्युनिटी जिसको कहा जाता है। तो यहां पर आप देख पाओगे tribal outfits demand separate Bhil Pradesh. तो कौन से राज्यों के अंदर इसकी डिमांड हो रही है, क्यों हो रही है, रीजन क्या बताया जा रहा है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले आपके पास एक बहुत बड़ा मौका है UPSC का कोर्स लेने का हमारे study iq से, क्योंकि यहां पर सिर्फ डबल नाइन डबल नाइन पर आपको ये दिया जा रहा है। थर्टीएथ ऑफ मे तक ये वैलिड होगा और इसमें बहुत सारे फीचर्स जैसे कि पूरा जो Static पार्ट हो गया, कुछ सैंपल वीडियोस वगैरह आपको देखने हैं तो ये आप देख सकते हो। हमारे वेबसाइट पर जाइए, ऐप को डाउनलोड करिए और वहां पर कई सारे जो फीचर्स हैं जैसे पीपीटी, नोट्स, इसके अलावा एमसीक्यूज हो गए। अगर आपको ऑफलाइन पढ़ना है तो एक प्रकार से जो वीडियोस होता है उसको डाउनलोड कर सकते हैं, लाइव डाउट सेशन हो गया, ये सारी चीज़ें फैसिलिटीज़ आपको हमारे कोर्स में मिलेंगी। तो इसका ज़्यादा से ज़्यादा फायदा उठाइए और कोड इस्तेमाल करिए अंकित फ्लैश, तभी आपका ये जो पूरा प्राइस है डबल नाइन डबल नाइन में हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली अभी हो क्या रहा है। जैसे मैंने बताया कि एक separate state की डिमांड हो रही है by the tribal people in western India. मैं अभी आपको दिखाऊंगा कहां पर किस राज्य की है अंदर है ये ले, लेकिन इसको bhil pradesh बोला जा रहा है और लगातार इसकी डिमांड बढ़ रही थी और वापस से इसकी डिमांड बढ़ी और इसी की वजह से हम इसके बारे में चर्चा कर रहे हैं। तो इसके बारे में मैं आपको और आगे बताऊं, लेकिन उसके पहले मैं चाहता हूं आपको भील के बारे में बताने के लिए। देखो, भील बोलो या फिर भील्स बोलो, एक ही चीज है। ये Indo Aryan speaking ethnic group है जो कि वेस्टर्न इंडिया में आपको देखने को मिलेंगे। वेस्टर्न इंडिया बेसिकली मैं इस वाले पार्ट की बात कर रहा हूं, ठीक है। तो ये वाला जो वेस्टर्न इंडिया वाला साइड है वहां पर आपको देखने को मिलेगा और कई सारे राज्यों के अंदर ये फैला हुआ है। जैसे कि अगर आप देखोगे यहां पर ध्यान से तो Rajasthan हो गया, Gujarat हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, महाराष्ट्र हो गया, ये सभी राज्यों में आपको ये देखने को मिलता है। इनफैक्ट अगर आप एकदम फार ईस्टर्न में जाओगे, जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, तो यहाँ पर त्रिपुरा में ये जो बॉर्डर शेयर करता है बांग्लादेश के साथ, यहाँ पर भी आपको कुछ भील कम्युनिटी जो है वो देखने को मिलेंगी। तो 2013 के आधार पर अगर आप देखिए तो ये लार्जेस्ट ट्राइबल ग्रुप है भारत के अंदर। और आज के डेट में बताया जाता है कि इनकी जो लैंग्वेजेस है वो अब हुआ क्या है कि क्योंकि अलग-अलग राज्य में ही सीमित रह गए हैं, जैसे कि अगर वो Gujarat के अंदर है तो गुजराती बोलने लगे हैं, जो भील कम्युनिटी महाराष्ट्र के अंदर है वो मराठी बोलने लगे हैं। इस तरह से आपको प्रेजेंट में सिचुएशन देखने को मिलेगा। लेकिन जहां तक bhil pradesh की बात है तो ये बेसिकली अगर आप देखो तो ये जो डिमांड है एक पॉलिटिकल पार्टी के द्वारा रेस की जा रही है। इस पॉलिटिकल पार्टी का नाम है बीटीपी, that is भारतीय ट्राइबल पार्टी। ये बेसिकली Gujarat बेस्ड पार्टी है और इनका कहना है कि ये जो वेस्टर्न इंडिया मैंने आपको बताया वहां से 39 ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स हैं। ये जो आप अगर आप मैप देखो ना, ये ध्यान से इस तरह का, ये ऐसा ट्रायंगल शेप में कुछ देखने को मिल रहा होगा, ये इस पर्टिकुलर एरिया में ये लोग चाहते हैं कि इनका एक नया प्रदेश, एक नया स्टेट फॉर्म हो जाए। तो ये चार राज्यों से मिलकर बनेगा। गुजरात के अंदर करीब सोलह सोलह डिस्ट्रिक्ट्स हैं, राजस्थान के अंदर करीब टेन डिस्ट्रिक्ट्स हैं, मध्य प्रदेश में सेवन डिस्ट्रिक्ट्स हैं, महाराष्ट्र के अंदर सिक्स डिस्ट्रिक्ट्स हैं। तो अगेन राइट में भी आप देख पाओगे इस तरह का कुछ शेप देखने को मिलता है। तो ये जो पूरा जो डिस्ट्रिक्ट बताया है मैंने आपको अलग अलग राज्यों में, इन चार राज्यों में, यहां पर इनकी डिमांड है कि bhil pradesh एक अलग राज्य के तौर पर सामने आए। इस समय जो बी बीटीपी जो पार्टी है उसके जो प्रेसिडेंट हैं डॉक्टर वेलाराम घोगरा, उन्होंने ये कहा कि 1913 में पहली बार इसकी डिमांड की रेस की गई थी, डिमांड किया गया था, क्योंकि एक मैसेकर हुआ था जो आपको पता होना चाहिए, आपके एग्जाम में आ सकता है, मानगढ़ मैसेकर। मानगढ़ मैसेकर 1913 में हुआ था, एग्जैक्टली आप कह सकते हो तो छह साल पहले जलियांवाला बाग जो हुआ था ना 1919 में, उसके उसके छह साल पहले। तो एक प्रकार से इसको आदिवासी जलियांवाला भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें भी hundreds of Bhil tribal people जो हैं उनको मारा गया था ब्रिटिश फोर्सेस के द्वारा। एग्जैक्टली सेवनटीन नवंबर 1913 को ये पूरा मैसेकर हुआ था और ये हुआ था hills of Mangarh. Hills of Mangarh basically Rajasthan और गुजरात का ये जो बॉर्डर है वहां पर आपको देखने को मिलेगा। तो ये जो मैसेकर हुआ उसी के बाद से जो भील कम्युनिटी यहाँ पर रहती है उनके द्वारा लगातार डिमांड रेज किया जाता था। तो 1913 से बताया जाता है कि कुछ इस तरह की चर्चा हुई थी। फिर इंडिपेंडेंस हो गया 1947 के बाद से, इंडिपेंडेंस के बाद से बताया जाता है कि लगातार डिमांड तो रेज किया गया है और कई दशक बीत चुके हैं। बहुत सारे जो एमपीज हैं, चाहे कांग्रेस के हों, बीजेपी के हों या फिर सीपीआई हो गए, उन्होंने भी इसको सपोर्ट किया है काफ़ी हद तक, लेकिन ये सक्सेसफुल नहीं हो पाया। लेकिन क्वेश्चन यहाँ पर यह आना चाहिए कि आज़ादी के बाद इनको क्यों जरूरत पड़ी, मतलब कि अभी भी ये सेपरेट स्टेट का डिमांड क्यों करते हैं। तो आप देख सकते हो इनके जो प्रेसिडेंट मैंने आपको बताया घोगरा, उनका ये कहना था कि पहले अगर आप देखोगे तो ये सिंगल एंटिटी होता था, जैसे कि राजस्थान, गुजरात, एमपी के अंदर ये जो अलग अलग रीजन्स हैं जहां पर भील कम्युनिटी रहती है वो एक सिंगल एंटिटी के तौर पर रहती थी। लेकिन पोस्ट इंडिपेंडेंस क्या हुआ कि ज़्यादातर जो ट्राइबल मेजॉरिटी रीजन्स है उनको पॉलिटिकल पार्टीज ने डिवाइड कर दिया और बेसिकली वो चाहते थे कि ट्राइबल कम्युनिटी एक साथ एकत्रित ना हो सके, क्योंकि राजस्थान वाले राजस्थान में सीमित हो गए, मध्य प्रदेश वाले उधर सीमित हो गए, तो ये एक साथ ना आ सके, एकजुटता ना हो सके, इसलिए यहाँ पर उनको डिवाइड कर दिया गया। ऐसा यहाँ पर इन कम्युनिटीज़ का कहना है, इनके जो प्रेसिडेंट हैं उनका कहना है। साथ ही साथ वो ये भी कहते हैं कि कई दशकों तक अगर हम देखें तो सरकार ने बहुत सारे लॉज लेकर आए हैं, कई बेनिफिट्स हो गए, स्कीम्स हो गए, कमेटी के रिपोर्ट्स हो गए, सब कुछ आया, लेकिन एक्चुअल ग्राउंड पर जो एग्जीक्यूशन होना चाहिए उनके भलाई के लिए, इंप्लीमेंटेशन होना चाहिए, वो सब कुछ नहीं हो पाया। फॉर एग्जाम्पल फिफ्थ स्केड्यूल में यहाँ पर उनको एश्योरेंस दिया गया था रूलिंग पार्टीज के द्वारा कि उनकी मदद की जाएगी। फॉर एग्जाम्पल 1996 में भी आप देख सकते हो एक एक्ट पास हुआ था जिसका नाम है provisions of panchayat extension to scheduled areas, इसको पीसा एक्ट कहते हैं, PESA, ठीक है। तो 1996 में ये एक्ट तो आ गया था, लेकिन राजस्थान में अगर आप देखोगे तो 1996 में इसको एनेक्ट किया गया था। फिर राजस्थान गवर्नमेंट ने फाइनली 1999 में इसको जो है लॉ को एक प्रकार से अडॉप्ट किया, लेकिन फाइनल जो रूल्स होते हैं इस एक्ट के वो 2011 में आए थे। तो यहाँ पर उनका यही कहना है कि सरकार कानून ले आती है, बहुत सारी चीज़ें ले आती हैं, लेकिन उसका जो एक्चुअल इंप्लीमेंटेशन है वो बहुत लंबा समय लग जाता है। जो एम एल एज हैं, मिनिस्टर्स हैं, बीजेपी के हों, कांग्रेस के हों, उनको इस लॉज के बारे में कुछ ज़्यादातर पता भी नहीं है। इनफैक्ट रिसेंटली भी अगर आप देखिए तो एक आपने सुना होगा कांग्रेस का चिंतन शिविर हुआ था उदयपुर में। आपने देखा ना, जो कांग्रेस पार्टी है उनका चिंतन शिविर हुआ था, उसमें जो चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत हैं उन्होंने यहाँ पर कहा कि नेक्स्ट टाइम कांग्रेस अगर आती है तो वो ट्राइबल पीपल के डिमांड को फुलफिल करेगी अच्छे से। लेकिन घोघरा जो प्रेसिडेंट है उनका कहना है कि पचहत्तर साल बीत चुके हैं, बार बार हमें यही एश्योरेंस दिया जाता है नेक्स्ट टाइम हम करेंगे, नेक्स्ट टाइम करेंगे, लेकिन उन कम्युनिटीज़ के लिए हो नहीं पाता। और इसीलिए वो चाहते हैं कि एक अलग राज्य उनके लिए हो जाए ताकि वो अपने कम्युनिटी का भलाई कर सकें। इसके अलावा यहाँ पर लास्ट में क्वेश्चन ये भी आना चाहिए कि करंट स्टेटस क्या है। देखो ये जो bhil pradesh का क्रिएशन है ये सबसे मेन ऑब्जेक्टिव है बीटीपी का। ये जो पार्टी बनाई गई थी ना, ये 2017 में गुजरात के अंदर ये पार्टी बनाई गई, तो इनका सबसे मेन ऑब्जेक्टिव है कि इसका इसका फुलफिल किया जाए। और साथ ही साथ उनका ये भी कहना था कि मैं बहुत सारे लोगों को मोबिलाइज करने में भी सक्सेसफुल रहा हूँ, चाहे मीटिंग्स हो गई, गैदरिंग्स हो गई, सारी चीज़ें tribals के द्वारा की गई हैं, अवेयरनेस फैलाने की कोशिश की गई है। ट्राइबल जो यूथ है वो दोनों पार्टी से तंग आ चुका है, कॉन्फिडेंस खो चुका है, चाहे कांग्रेस हो बीजेपी हो, और इसीलिए हम चाहते हैं कि यहाँ पर फाइनली हमारे लिए एक अलग राज्य जो है वो बन जाए। और अभी के लिए इनफैक्ट ये भी बताया जा रहा है कि राज्यसभा का इलेक्शन होने वाला है, तो उसमें ये जो बीटीपी पार्टी है उनका अभी इमीडिएट के बेसिस पर डिमांड यह है कि कांग्रेस पार्टी अपर हाउस में राज्यसभा के अंदर यहाँ पर एक ट्राइबल पर्सन को भेजे, क्योंकि 10 साल पहले कोई ट्राइबल पर्सन वहां से गया था। बीजेपी ने एक ट्राइबल पर्सन को भेजा था राज्यसभा में जिनका नाम है कनकमल काटरा, और इस समय वो लोकसभा एमपी हैं, ठीक है, बांसवाड़ा से। लेकिन यहाँ पर बताया जा रहा है कि उनका डिमांड है कि कांग्रेस पार्टी यहाँ से जो है एक ट्राइबल पर्सन को अपर हाउस में भेजे, राज्यसभा में भेजे। तो ये डिमांड है, देखते हैं आगे चलकर क्या होता है। बट आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से जो भी इस स्टेट के बारे में, यहाँ पर bhil pradesh के बारे में डिमांड था, क्यों हो रहा है, आपको समझ में आया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए, क्या बता सकते हो कि ये जो टोडा ट्राइब है, आपने पढ़ा होगा I am sure, Toda tribe कौन से पर्टिकुलर रीजन्स में आपको देखने को मिलता है, इनका जो ओरिजिनल हैबिटेट है वो कहां पर है टोडा ट्राइब का? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया, किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, यूज दिस कोड, और यहाँ पर UPSC के लिए तो आप अंकित फ्लैश यूज कर सकते हैं क्योंकि डायरेक्टली आपको बड़ा डिस्काउंट मिलेगा। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.